Welcome to Study Channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. LT Grade की नई भर्ती के लिए लाखों छात्र इंतज़ार कर रहे हैं। यहाँ पर दोस्तों एक लेटेस्ट अपडेट निकल कर आई है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यानी यूपीपीएससी से कि उन्हें समकक्ष अर्हता संबंधी पत्र शासन से अभी तक नहीं मिला है और यही कारण है कि वो विज्ञापन जारी नहीं कर पा रहे हैं। यूपीपीएससी की पूरी तैयारी है विज्ञापन जारी करने का और आरक्षित तिथियों में परीक्षा कराने का। यूपीपीएससी का आपने एग्जाम कैलेंडर देखा होगा इस साल वाला, बहुत सारे डेट्स उसमें आरक्षित हैं। उन्हें किसी एक डेट पर LT Grade जैसी प्रवक्ता, खंड शिक्षा अधिकारी वगैरह की परीक्षाएं कराई जाएंगी, लेकिन इसके लिए ज़रूरी है समकक्ष अर्हता का हल होना। कल एक धरना प्रदर्शन ज्ञापन कार्यक्रम भी हुआ था यूपीपीएससी पर और वहाँ के अधिकारियों से वार्ता भी हुई। साफ साफ कहा गया कि शासन की तरफ से पत्र मिलते ही विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा। हमने एग्जाम कैलेंडर में साफ साफ कह दिया है कि समकक्ष अर्हता हल होने के बाद LT Grade जैसी प्रवक्ता और खंड शिक्षा अधिकारी का विज्ञापन हम जारी करेंगे। शासन स्तर से अपडेट ये दी जा रही है कि समकक्ष अर्हता हल हो गया है, लेकिन पत्र जो है वो अभी यूपीपीएससी को नहीं मिला है। तो इसमें दोस्तों ज़्यादा कोई काम बचा नहीं है, बस एक पत्र का इंतज़ार है, क्योंकि यूपीपीएससी का कहना है जब तक हमको क्लियर कट जानकारी नहीं मिलेगा समकक्ष अर्हता को लेकर तब तक हम विज्ञापन जारी नहीं करेंगे। पिछली बार काफ़ी समस्या हुई थी, कुछ विषयों में अर्हता का विवाद हो गया था, समकक्षता का काफ़ी विवाद हो गया था। तो सब कुछ क्लियर करने के बाद ही विज्ञापन जारी करेगा यूपीपीएससी। हाईकोर्ट का भी संबंध में आदेश है कि समकक्ष अर्हता पहले से निर्धारित होनी चाहिए, ठीक है। तो अगली बार जब भी कोई प्रदर्शन हो, स्पेशली LT Grade को लेकर, समकक्ष अर्हता को लेकर, तो आप लोग जरूर पहुंचिए, मैं जरूर आपको इन्फॉर्म कर दूंगा, क्योंकि ज़्यादा इसमें काम है नहीं, बस एक दिन दो दिन की बात है। यदि पत्र मिल जाता है यूपीपीएससी को तो विज्ञापन आपका तुरंत एक सप्ताह के भीतर भीतर जारी कर दिया जाएगा और इसी साल आपकी परीक्षा भी हो जाएगी, ठीक है। तो लगातार आप लोग तैयारी करते रहिए, बाकी आप हमारे साथ जुड़े भी रहिए। अगली बार जैसे ही कोई कार्यक्रम होता है, या तो यूपीपीएससी पर, शिक्षा निदेशालय पर, शासन स्तर पर, कहीं से कुछ भी, तो मैं आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा और आप थोड़ा सा समय निकाल कर जाइएगा। आपके ही फ़ायदे की बात है, आपके ही हक की बात है, क्योंकि विज्ञापन नहीं निकलेगा तो पढ़ लिख कर आप करेंगे भी तो क्या, ठीक है। और इसमें ज़्यादा डीले भी नहीं है, ऐसा तो है नहीं कि अभी कुछ हुआ ही नहीं है, काम शुरू होने वाला है, सब कुछ हो गया है, बस कुछ इसमें टेक्निकल समस्याएं हैं, कम्युनिकेशन गैप है। यूपीपीएससी का कहना है कि हम लगातार शासन को पत्र भेज रहे हैं, जवाब मिलते ही विज्ञापन जारी किया जाएगा। अधियाचन उनके पास है ही है, ये सबको पता है। मैंने आपको कई बार बताया, कई सालों से बता रहा हूँ कि LT Grade जैसे प्रवक्ता और खंड शिक्षा अधिकारी, इसका अधियाचन है लोक सेवा आयोग के पास, बस कुछ समकक्षता का दिक्कत है, हल होते ही विज्ञापन जारी हो जाएगा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट आप लोगों को देनी थी। वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना और हमारे साथ बने रहें। Thanks for watching.